महुविधान सभा शेत्र की ग्राम पंचाय सातेर की कमल सिंग परमाण ने बताया कि जब वे शाम को किशनगन में डॉक्टर जेन को उनके होस्पिटल में दिखा कर अपने घर सातेर जा रहे थे और जब हरीजन महले में पहुँचे तो वहाँ पर शराव पीकर अरजुन और अन्य साथी शराव के नशे में गाड़ी के सामने उसने अपनी गाड़ी खड़ी कर दी और बेवज़ा चिल्ला चोट करने लगे इतने में अरजुन ने चाकु निकाला और कमल सिंग परमार को मारने के लिए दोड़ा जिसके बाद उसने अपने भाई आशीश को भी बुला लिया और दोनों ने और कमल सिंग के साथ अभधरता की चिल्ला चिल्ला कर कहने लगे कि पहले भी हमने इनके खिलाफ हरीजन एक से मारने की भी धमकी दी जिसकी शिकायत उनके द्वारा और गाउंवालों के साथ सुबह किशन गंज थाना पहुँचकर खिलाफ FIR दर्जकराई प्रशासन से निवेदन है कि यह सभी अवेद शराव बेचते हैं उनके खिलाफ आपकारी एक्ट के साथ ही उनके खिलाफ सक्त से सक्त कारवाई की जाए महु से संजे वर्मा की रिपोर्ट इसलिए रात को हमारे बड़े भाई कमल सिंग जी परमार अपनी बच्ची को अस्पताल से दिखा कर घर ले जा रहे थे इस बीच में दलिद व्यक्ति द्वारा उन पर तेज वहां चला कर कीचण उचाला गया उनको समझाईश में यह कहा गया कि करपया गाड़ी धीरे चल और इनके ही द्वारा पहले तीन अलग अलग व्यक्तियों पर एक्ट्रोसिटी एक्ट की धारा लगा कर राजिनामे की रूप में बड़ी राशी वसूल की गई हम नहीं चाहरें कि कि किसी भी निर्दोस व्यक्ति पर एक्ट्रोसिटी का प्रावधान लाग हो इस कि विल्कुल हमें आस्वास्त कर दियागा है उनके खिलाब जो भी उचित कारवाई की जाएगी अगर उचित कारवाई नहीं होती है तो संपुन्ट शत्रिय समाज करणी सेना अकिल बाती शत्री महासफा द्वारा विशाल धरना प्रदर्शन और ठाने का घहराव किया जा ग्राम किशन गंज ग्राम बंचाद सातिर आपका नाम बता है मैं ओम प्रकाश परमाद